How does a person progress in your field, ये क्वेश्चन दोस्तों आपसे आपके इंटरव्यू में पूछा जा सकता है। अब अगर आप एक्सपीरियंस्ड हैं, आपने पहले कहीं नौकरी करी है, थोड़ा बहुत नॉलेज है कि आप जिस पोजीशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसके बारे में आपको जानकारी है कि हाँ सीनियर ये होता था, उसके ऊपर ये होता था या उनके ऊपर फिर ये वाली पोस्ट होती थी, तो आप बता सकते हैं कि हाँ इस तरीके से एक जो है ट्री है और उसमें धीरे धीरे हम इस तरीके से प्रोग्रेस करते हैं, क्या करना है क्या नहीं करना है वो आपको बताना है। बट अगर आप एक फ्रेशर हैं और आपने सिर्फ अभी तक थ्योरेटिकल नॉलेज लिया है कि कैसे होता है, लेकिन आपको प्रैक्टिकल प्रैक्टिकलिटी नहीं पता है कि यार क्या-क्या चीज़ें सामने आती हैं, और ये क्वेश्चन को आप कुछ इस तरीके से भी देखेंगे कि हाँ भाई अगर इनकी अच्छी बनती है सीनियर से तो इनको जो है प्रमोशन का चांसेस होगा, ये वो फलानी ढिकानी चीज़ें बहुत सारी। सो आप एक दो बार सोच में ज़रूर पड़ जाएंगे कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या दूँ। तो चलिए इसका आंसर आपके लिए मैं थोड़ा ईजी कर देता हूँ बनाना। मैं कोशिश करता हूँ इस क्वेश्चन को आपको समझा सकूँ और आंसर भी समझा सकूँ। सबसे पहली चीज़, आपका नॉलेज चेक किया जा रहा है, आपको कितनी जानकारी है इस पोजीशन की वो। अगर आप एक्सपीरियंस्ड हैं तो बिल्कुल आप बता सकते हैं, अगर आप फ्रेशर हैं तो आपने कितनी तैयारी की है वो यहाँ पर दी जाएगी। कितनी तैयारी का मतलब ये नहीं है कि आपने इस जॉब के लिए कितनी तैयारी की, कितनी तैयारी की भाई आपने कितना ज़्यादा इस चीज़ को सोचा है, कितना ज़्यादा आपने इसके ऊपर काम किया है कि ये पोजीशन मुझे मिलेगी, मैं कैसे प्रोग्रेस करूँगा, अपने करियर को लेकर के आपकी क्या तैयारी। तो आपका करियर के लिए आप कितने ज़्यादा लगे हुए हैं, कितने ज़्यादा आप तत्पर हैं, वो यहाँ पर दिखाई देता है। साफ-साफ नज़र आएगा कि आप करियर ओरिएंटेड हैं, गोल ओरिएंटेड हैं या नहीं। आपका कोई लाइफ में एम है और वहाँ पर पहुँचने के लिए आप ये रास्ता तय कर रहे हैं, रास्ता रास्ता जो है वो चुन रहे हैं, या फिर आप सिर्फ नौकरी करने के लिए आए हैं, कोई आपका ऐसा गोल आपने इस पर्टिकुलर चीज़ में नहीं लगाया। अगर आप सिर्फ नौकरी के बेसिस पर आए कि भाई मिल जाएगी, ठीक है, दिहाड़ी अपनी जो है बन जाएगी, तो आपको हो सकता है कि ये पता ना हो कि कैसे प्रोग्रेस करना है, क्योंकि आप सिर्फ यहाँ पर कुछ समय बिताने के लिए आए हैं, उसके बाद आप अपना जो है भी है वो कर लेंगे। लेकिन अगर आप गोल ओरिएंटेड हैं, आपको इसी फील्ड में आगे जाना है, तो आपको पूरा ट्री पता होता है कि भाई कैसे कैसे क्या क्या स्टेप्स होंगी और कैसे कैसे प्रमोट हो होकर मैं वो लास्ट स्टेज पर पहुंचूंगा। तो ये भी यहाँ पर चेक हो जाएगा। आपकी अंडरस्टैंडिंग, जो समझ है, उसको नापा जा रहा है आपके करियर को लेकर, इस फील्ड को लेकर आप कितनी समझ रखते हैं वो चीज़ नज़र आएगी। तो चलिए इसका रिस्पॉन्स कैसे देना है, उसकी तरफ कैसे बढ़ना है, उसकी तरफ बढ़ते हैं, उसकी तरफ चलते हैं हम लोग। तो जब आप आंसर दे रहे हैं दोस्तों तो कुछ बातों का आपको ध्यान रखना है। क्या बातें होंगी? सबसे पहले आपको जो है एक क्लियर पाथवे बताना होगा कि हाँ बेसिक जो चीज़ है ये यहाँ पर है, मतलब इस पोजीशन से मैं शुरू करूँगा, नेक्स्ट स्टेप जो होगा ये पोजीशन होगी, प्रोग्रेस होकर के ये पोजीशन तक जाते हैं, थर्ड स्टेप में ये पोजीशन तक जाते हैं और उसके बाद इस तरीके से हम धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं। तो वो एक आप बता सकते हैं स्टेप बाय स्टेप कि क्या क्या प्रोग्रेस का लेवल होते जाता है आगे। अब सिर्फ ये बताने से काम नहीं चलेगा, तो सबको पता हो जाए, मतलब ज़्यादातर लोग बता सकते हैं, लेकिन अगर आपको थोड़ा अपना अच्छा इंप्रेशन लगाना है यहाँ पर, तो आपको क्या करना होगा कि आप अपना प्लान भी इसके साथ में मर्ज कर सकते हैं। आप बताएं कि आपके क्या प्लान है, आपने किस तरीके से प्लानिंग करी है कि क्या-क्या चीज़ें आप कर सकते हैं, कितना डीप आपको इसके बारे में नॉलेज है, कैसे आप उस पोजीशन तक पहुंच पाएंगे, आपने क्या उसके लिए तैयारी कर रखी है, ये यहाँ पर आप जोड़ सकते हैं। कोशिश करेंगे कि यहाँ पर आपको मतलब नेगेटिविटी नहीं लानी है कि अगर ये नहीं हो पाए तो ये कर लूँगा, वो, वो नहीं। आप एक प्लान बताइए ना अपना, और एंथुजियाज्म के साथ बताइए। साहस आप में रहना चाहिए, आपके अंदर वो उत्साह रहना चाहिए कि हाँ करना है, ये तो मैं कर लूँगा, फिर इसके बाद ये हो जाएगा, उसके बाद मैंने ये ये प्लान कर रखा है। अगर आपको ये दी जाती है कोई कंडीशन कि भाई हाँ अगर ये नहीं हो पाए तो आप अपना प्लान भी बता सकते हैं, लेकिन तब तक आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड अपना जो है करियर पाथवे बताना है। और दोस्तों कभी भी अपना एंड गोल जो है ना, लास्ट आप किस पोजीशन पर अपने को देखते हैं वो ज़रूर बताएं। ठीक है, आपने अगर नहीं सोचा है, लेकिन नेक्स्ट फाइव ईयर में, नेक्स्ट टेन ईयर में आपने जहाँ तक भी अपने आप को अज्यूम किया है कि मैं वो उस पोजीशन तक पहुँचना चाहूँगा, वो ज़रूर बताएं। क्या होता है कि जब आप एक गोल ओरिएंटेड पर्सन दिखते हैं तो कंपनी जो एम्प्लॉयर है उनको भी खुशी होती है और वो जानते हैं कि आप जो है अपना काम पूरी ईमानदारी से और लगन के साथ करने वाले हैं, क्योंकि आपको खुद अपने आप को उस लेवल पर पहुंचाना है। कंपनी का फ़ायदा है इसमें। तो ये सारी चीज़ें ध्यान रखें। अब कुछ मिस्टेक्स भी हम लोग कर देते हैं, आंसर देते हैं, इतनी सारी चीज़ें तो बता दी मैंने, इसमें हम लोग अपनी तरफ से थोड़ा मिर्च मसाला डालेंगे, डालिए बिल्कुल डालिए, लेकिन कुछ चीज़ें ध्यान में रखना, वो बता रहा हूँ क्या क्या नहीं करना है। अब <laughs> प्रोग्रेस पाथवे पूछा है तो भाई हार्ड वर्किंग तो शब्द हमारे मुंह पे हमेशा रहता है जब हम प्रेशर होते हैं कि भाई मेरा नेचर हार्ड वर्किंग है, मैं तो बहुत हार्ड वर्क कर लेता हूँ, ये सब चीज़ें। तो वर्किंग हार्ड करके, अब ज़्यादा मेहनत करके हम पाथवे उस पर पहुंच जाएंगे, देखो ये कॉमन बात है, सभी को पता होती है, तो ये ये बोलना ज़रूरी नहीं है ना, ये इसको थोड़ा अवॉइड कीजिए, बहुत ज़्यादा कॉमन है, हर कोई यही बोलने वाला है, आपका आंसर थोड़ा सा अलग हो जाए। अगर आप इस करियर पाथवे से अवेयर नहीं है कि भाई इस पोजीशन में, इस जो फील्ड में कैसे आगे बढ़ा जाता है, तो कुछ भी बनाने की ज़रूरत नहीं, खुद से मेकअप करने की ज़रूरत नहीं कि ये बना लिया अब ये जो कहानी है ऐसे ऐसे आगे बढ़ जाता है। सामने वाले को पता है एक्चुअली यार वो बात, आप उसके सामने अगर कुछ भी बनाकर बताएंगे तो उसे वैसे ही पता लग ही जाने वाला है कि आपको नॉलेज नहीं है, है ना। तो कोशिश कर सकते हैं या बता सकते हैं कि आपने इतना लंबे का नहीं सोचा है, लेकिन अभी फ़िलहाल आपको जितना ट्री पता है पता है उतना आप बताएं, और आपका शॉर्ट टर्म गोल बताएं, या फिर मतलब एक साल दो साल में जो आपने प्लानिंग करी थी वो बताइए, वो ज़्यादा अच्छा होगा। ऐसा बात भी नहीं बता देना है आपके अपने प्रोग्रेस का जो इस जॉब से रिलेटेड ही ना हो, इस फील्ड से रिलेटेड ही ना हो। इस फील्ड का प्रोग्रेस पूछा है, लेकिन कई बार हम लोग अपना प्रोग्रेस बताने लग जाते हैं और फिर भूल जाते हैं कि फील्ड के फील्ड भी साथ में रखनी है, और हम लोग निकल जाते हैं बिल्कुल हवा की तरह सनसनाते हुए। तो वो चीज़ ध्यान में रखनी है। अब एक और गलती कर देते हैं हम लोग, वर्किंग हार्ड वर्किंग हार्ड बोलने के लिए मना किया है, तो हम लोग क्या करते हैं कि करियर पाथवे को इतना ज़्यादा, मतलब ये जो प्रोग्रेस चार्ट है इसको इतना ज़्यादा डिफिकल्ट बताते हैं कि अब ये इस पोजीशन के बाद यहाँ से यहाँ पहुँचने में इतना समय लग जाता है, इतनी मेहनत लग जाती है, जो कर पाता है वही पहुँच, ये वो चीज़ें यार इतना डिफिकल्ट अगर बता दोगे ना तो आप कमज़ोर दिखाई पड़ोगे। मतलब इंटरव्यूअर को लगेगा कि आप में वो बात नहीं है जो करने लायक हो, आपका एंथुजियाज्म कम लगेगा और वो चीज़ नहीं पसंद आएगी। तो आपको रखना है कि नहीं मैं कर सकता हूँ, मैं ये कर पाऊँगा, ये चीज़ इतना ईजी भी नहीं है बट हाँ मैं कर सकता हूँ, ये चीज़ हमेशा दिखानी। एज एन एग्जाम्पल हम देखते हैं कि आपको बताना ही है तो आप बता सकते हैं कि जैसे आप अभी एक सेल्स पोजीशन पर हैं तो, तो आपको करियर पाथवे बताना, बता सकते हैं इसके नेक्स्ट जो स्टेप आएगा वो सेल्स मैनेजर का जॉब होगा, उसकी क्या ड्यूटीज़ होंगी वो आपको बतानी है, उसकी ड्यूटीज़ के बारे में बता दिया। उसके बाद आपने बताया कि इसके बाद अगर देखा जाए तो एक regional office, regional sales manager होता है जो कि एक रीजन संभालता है, उसके नीचे फिर ये सेल्स मैनेजर काम करते हैं, क्या उसकी ड्यूटीज़ रहेंगी, कैसे उसे हैंडल करना है। उसके बाद आता है भाई कि नेशनल सेल्स मैनेजर जो कि सारे रीजनल सेल्स मैनेजर को जो है कंट्रोल करता है, उसके नीचे कितने सारे लोग रहते हैं, उसका क्या ड्यूटीज़ रहती हैं, उसे क्या क्या चीज़ें करनी होगी। एंड लास्टली आप बता सकते हैं कि एक वाइस प्रेसिडेंट सेल्स हो जाते हैं जिसमें कि सभी उनके अंडर आते हैं और ये सब चीज़ें। तो आपको एक इस प्रकार से करियर पाथ बताना होगा। आप जिस भी नौकरी के लिए आप अप्रोच कर रहे हैं उसके थोड़ा सा आप आगे तक का देख लीजिए ताकि आपको ज़्यादा जानकारी हो। साथ ही आपको ये भी बताना है कि आपकी स्किल्स, आपके एक्सपीरियंसेस कैसे इस जॉब के साथ साथ बैठ रहे हैं और जो नेक्स्ट स्टेप है उसमें भी कैसे आपकी स्किल्स और एक्सपीरियंसेस साथ बैठेंगे और क्या चीज़ें आप अभी सीखेंगे। ऐसा नहीं कि कुछ फील्ड से हट करके सीखेंगे, मतलब इस पोजीशन से आपको क्या एक्सपीरियंसेस मिलेंगे जो कि आपकी नेक्स्ट स्टेप के लिए भी आपको साथ देंगे। ये जब आप पूरी चीज़ें बताएंगे तो कन्विंस होता है सामने वाला। आप खुद ही सोचिए, आपको अगर ये सब चीज़ें मैं बता रहा हूँ, आपने सेम क्वेश्चन मुझसे पूछा है कि भाई इसमें क्या प्रोग्रेस है, इस फील्ड की प्रोग्रेस क्या है, कैसे आप बताओगे, और मैं आपको समझा रहा हूँ कि यार ये पहले मैं सेल्स पोजीशन बनूँ, फिर सेल्स मैनेजर बनूंगा, ये बनूंगा, और उनकी ड्यूटीज़ भी एक्सप्लेन करते जा रहा हूँ, तो आप कन्विंस होंगे ना। तो अपना कॉन्फिडेंस लेकर के जाना है साथ में। आज के वीडियो में इतना ही। पसंद आया तो लाइक कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में बताइए कैसा लगा। धन्यवाद।